नमस्कार, Aaryaa News देख रहे हैं आप। मैं हूँ आपके साथ पल्लवी सिंह। राजस्थान की पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे को जयपुर के सिविल लाइन में स्थित बंगला नंबर तेरह को अब खाली नहीं करना होगा। सीएम अशोक गहलोत की वजह से उनका सरकारी आवास बच गया है। आपको बताते चलें कि हाईकोर्ट ने बंगला आवंटन की प्रक्रिया को गलत माना था। इसके बाद गहलोत सरकार की ओर से पेश की गई एक शपथ पत्र में यह कहा गया कि वसुंधरा राजे सीनियर विधायक हैं, इस नाते उन्हें बंगला दिया गया है। आवंटन की प्रक्रिया गलत नहीं है। इसके बाद हाईकोर्ट ने सरकार के इस शपथ पत्र को स्वीकार करते हुए वसुंधरा राजे को बड़ी राहत दी है। गौरतलब है कि राजस्थान के कई नेता ऐसा आरोप लगाते आए हैं कि राजे गहलोत भले ही अलग पार्टी से हों, लेकिन दोनों के बीच अच्छी दोस्ती रही है। सूत्रों के मुताबिक सचिन पायलट के बगावत के दौरान वसुंधरा राजे ने अहम भूमिका निभाई थी। और ये भी आपको बता दें कि पिछले सरकार में पांच साल का कार्यकाल पूरा करने वाले मुख्यमंत्रियों को विशेष सुविधाएं देने का प्रावधान था। इसके तहत ही उन्हें बंगला, गाड़ी समेत कई सुविधाएं मिलती थी। इसे ही हाईकोर्ट में चैलेंज किया गया था और हाईकोर्ट में पेश की गई याचिका में ये कहा गया था कि वसुंधरा राजे को पूर्व मुख्यमंत्री होने के नाते सिविल लाइंस में बंगला नंबर तेरह अलॉट किया गया था। राजस्थान हाईकोर्ट ने भी इस आवंटन को गलत माना था और सुप्रीम कोर्ट की ओर से विशेष सुविधाएं देने का प्रोविजन खारिज करने के बाद याचिकाकर्ताओं के वकील ने हाईकोर्ट में अपना तर्क रखा था। उन्होंने कहा था कि प्रोविजन खारिज होने के बाद भी वसुंधरा राजे से बंगला खाली नहीं कराया गया। बता दें कि इसके बाद अब सरकार की ओर से कहा गया है कि वसुंधरा राजे को पूर्व मुख्यमंत्री होने के नाते नहीं बल्कि एक सीनियर विधायक होने के नाते बंगला आवंटित किया गया है और इसके बाद हाईकोर्ट ने याचिका को भी खारिज कर दिया। राजस्थान के पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट ने मंगलवार को कहा कि 2019 के लोकसभा चुनाव में उन्होंने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के बेटे वैभव गहलोत को टिकट देने की पैरवी की थी, जबकि उस समय पार्टी आलाकमान वैभव को टिकट देने के पक्ष में नहीं था। पायलट का ये बयान ऐसे समय में आया है जब कुछ ही दिन पहले मुख्यमंत्री गहलोत ने दावा किया कि सचिन पायलट ने केंद्र में यूपीए दो सरकार में मंत्री पद पाने के लिए उनसे मदद मांगी थी। हालाँकि वो पहले ही पायलट को मंत्री के रूप में शामिल करने की सिफारिश कर चुके थे। पायलट ने 2019 के लोकसभा चुनाव का जिक्र करते हुए यहां संवाददाताओं से कहा है कि आलाकमान वैभव गहलोत को टिकट देने के पक्ष में नहीं था। उन्होंने ये भी कहा कि जैसे मैंने कहा कि आलाकमान बहुत ज्यादा वैभव को टिकट देने के पक्ष में नहीं था और एक ही नाम आया, पिता मौजूदा मुख्यमंत्री हैं, लेकिन उस वक्त मैंने वैभव की पैरवी की और दोनों राहुल गांधी और सोनिया गांधी से कहा कि मेरी कार्यकारिणी में काम किया है तो मैं समझता हूं कि एक मौका मिलना चाहिए। बता दें कि पायलट ने यह भी कह दिया है कि उस समय वो प्रदेश अध्यक्ष थे और चूंकि अशोक गहलोत जी नए-नए मुख्यमंत्री बने थे तो उनसे मनोबल को ठेस लगे ऐसा भी नहीं चाहता था, इसलिए मैंने पूरी पैरवी की और राहुल और सोनिया जी से ये कहा कि टिकट वैभव को मिलना चाहिए। हालाँकि वो चुनाव नहीं जीत सके और काफी अंतर से चुनाव हार गए।
तो वही महाराष्ट्र के नासिक में ई टॉयलेट टेंडर धोखाधड़ी मामले में अब एक नया मोड़ आ गया है, जहां शिकायतकर्ता और कारोबारी सुशील पटेल को यूटर्न लेते हुए पुलिस से वैभव गहलोत के खिलाफ शिकायत वापस लेने की मंशा जताई गई। राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन अध्यक्ष वैभव गहलोत समेत 14 लोगों पर धोखाधड़ी के मामले में एक एफआईआर दर्ज की गई थी और एफआईआर से अब वैभव का नाम हटा दिया गया है। इस मामले की जांच अब पुलिस की आर्थिक अपराध शाखा करेगी। साथ ही इस धोखाधड़ी मामले की जांच से जुड़े अधिकारी संजय सदाशिव के अनुसार शिकायतकर्ता सुशील पाटिल का पुलिस ने पूरक बयान दर्ज किया है। पाटिल ने मामले में वैभव गहलोत के किसी भी तरह का संबंध होने से इनकार कर दिया है, इसीलिए अब जांच में वैभव गहलोत से किसी तरह की पूछताछ नहीं की जाएगी। उन्होंने ये भी बताया कि पुलिस कमिश्नर के आदेश से अब मामले की जांच आर्थिक अपराध शाखा को दे दी गई है। गौरतलब है कि नासिक के सुशील पाटिल नामक कारोबारी की शिकायत पर गुजरात कांग्रेस के नेता सचिन वालेरा और वैभव समेत 15 लोगों पर गंगापुर थाने में कोर्ट के आदेश से एफआईआर दर्ज की गई। बताते चले आपको कि अन्य आरोपी अहमदाबाद और जोधपुर निवासी हैं। पाटिल का दावा है कि मोटे मुनाफे का झांसा देकर उनके साथ ठगी की गई। उन्होंने 13 बैंक खातों में तीन दशमलव नौ तीन करोड़ रुपए जमा करवाए। मामला राजस्थान के ई टॉयलेट के ठेके से जुड़ा है। वालेरा की कंपनी को ठेका मिलना था। पाटिल ने वालेरा की कंपनी में निवेश किया और करीब 6.8 करोड़ के निवेश पर पाटिल को 19 करोड़ रुपए रिटर्न मिलने का भरोसा दिया गया, लेकिन पाटिल को सिर्फ 40 लाख रुपए ही मिले हैं। गौरतलब है कि धोखाधड़ी सामने आने के बाद से राजस्थान की सियासत भी गर्मा गई थी और अब वैभव गहलोत का एफआईआर से नाम हटने पर विरोधियों को एक धक्का लगा है। और अपने देश भर में कई कलाकृतियों को बनाने वाले व्यक्तियों के बारे में आपने सुना होगा, लेकिन आपको राजस्थान के चुरू में रहने वाले एक ऐसे परिवार के बारे में आज बताने जा रहे हैं जिनकी चार पीढ़ियां एक ही काम में नेशनल अवार्ड जीतती आई हैं। ये परिवार है जो आपको बता दें कि 16 सदियों ने जो है 70 साल में राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री से अब तक 11 अवार्ड ये प्राप्त कर चुके हैं। बड़ी बात यह है कि हाल ही में देश में दौरे पर आए जापान के प्रधानमंत्री फुमियो किशिदा को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने परिवार के सदस्यों द्वारा बनाई गई कलाकृति गिफ्ट की है, तो वो भी उन कलाकृतियों के मुरीद हो गए। परिवार के सदस्य पवन जांगिड़ ने ये बताया है कि चंदन की लकड़ी पर वो कलाकृति करते आए हैं। उन्होंने आगे ये भी बताया कि दादा मालचंद जांगिड़ को ये कलाकृति बनाने का गॉड गिफ्ट था और उन्होंने ही इसकी शुरुआत की थी।
उन्होंने उनको साल 1971 में राष्ट्रपति वीवी गिरी ने सम्मानित किया था और इसके बाद से अवार्ड्स का ये सिलसिला शुरू हो गया, क्योंकि दादा से पिता और पिता से हम सभी ने ये कला सीखी। वीवी गिरी के सम्मानित किए जाने के बाद साल 1972 में प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने भी दादाजी को सम्मानित किया था। तो वहीं इसके बाद 1973 में राष्ट्रपति वीवी गिरी ने पिता चौथमल जांगिड़ और उन्नीस सौ तिरानवे में राष्ट्रपति शंकर दयाल शर्मा ने महेश जांगिड़ और इसके बाद परिवार के सदस्य को उन्नीस सौ पचानवे में राष्ट्रपति शंकर दयाल शर्मा ने विनोद जांगिड़ को और 1999 में प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने पवन जांगिड़, 2000 में उपराष्ट्रपति कृष्णकांत ने सीताराम जांगिड़, 2005 में राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल ने नौरतमल जांगिड़ और 2014 में राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने कमलेश जांगिड़ को पुरस्कार दिया था। 2020 और 21 में ओम प्रकाश को राष्ट्रपति अवार्ड देने की घोषणा हो चुकी है और इसी तरह से 2022 में भी उन्हें राष्ट्रपति शिल्प गुरु अवार्ड देने की घोषणा की जा चुकी है। अब बेटे शुभम को कला सिखाई जा रही है। तो वहीं चूरू सांसद राहुल कस्वां ने लोकसभा में शून्यकाल के तहत प्रधानमंत्री आवास योजना से संबंधित विभिन्न बिंदुओं पर उठाया है मुद्दा। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में देश के हर व्यक्ति के सिर पर 2024 तक पक्की छत से निर्धारित लक्ष्य का साथ ही पीएम आवास योजना संचालित की जा रही है। आवासहीन लोगों को घर देने के उद्देश्य से संचालित ये एक बहुत महत्वाकांक्षी योजना है और इस योजना के अंतर्गत चूरू लोकसभा क्षेत्र में भी आमजन को काफी लाभ मिला है। बदलते दौर में पीएम आवास योजना के अंतर्गत मकान निर्माण के लिए ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा मिलने वाली ये राशि कम प्रतीत होती है और आज की जरूरतों के हिसाब से केंद्र सरकार द्वारा मिलने वाली लगभग एक दशमलव पाँच शून्य लाख रुपए की राशि को बढ़ाकर दो दशमलव पाँच शून्य लाख रुपए किए जाने की आवश्यकता है। सांसद कस्वां ने आगे कहा है कि राजस्थान से पीएम आवास ऐप पर 2018 के अनुसार बनी एक सूची के अनुसार करीब तीस हजार पात्र व्यक्तियों के आंकड़े अपलोड किए गए हैं। राज्य में कांग्रेस सरकार आने के बाद इनमें से अनेकों पात्र जो हैं, जो पात्र हैं वो व्यक्तियों को उनके नाम हटा दिए गए हैं और केंद्र सरकार इससे सूची को एक बार फिर से संशोधित कर हटाए गए पात्र व्यक्तियों को उनका हक दिलवाए। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि पीएम आवास योजना में एक प्रावधान है कि पचास हजार रुपए या उससे अधिक के किसान क्रेडिट कार्ड का लाभ लेने वाले व्यक्ति को इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। राजस्थान जैसे प्रदेश में जहां प्रत्येक किसान के हिस्से में जमीन की उपलब्धता ज्यादा है, वहां ये प्रावधान अनेकों ऐसे व्यक्ति जिनके पास पक्का मकान नहीं है उन्हें इस योजना से वंचित कर देता है। सरकार इस प्रावधान को हटाकर आधिकारिक और अधिकार सबसे ज्यादा लोगों को इस योजना से लाभान्वित करे। चूरू लोकसभा क्षेत्र में आज की तारीख में चालीस हजार से अधिक व्यक्ति ऐसे हैं जिन्होंने पीएम आवास मिलने हैं जिन्हें, और इसी में चूरू लोकसभा में निर्धारित करीब उनसठ सौ आवासों के लक्ष्य को और बढ़ाया जाए ताकि जल्द से जल्द लोगों को आवास की उपलब्धता सुनिश्चित हो सके। रुक करेंगे अगली खबर की ओर, जहाँ राजस्थान के शहरी क्षेत्रों में इकतीस दिसंबर 2021 तक एग्रीकल्चर लैंड पर बसी कॉलोनियों का अब नियमन हो सकेगा। अब तक 17 जून 1999 के बाद कृषि भूमि पर बसी कॉलोनियों के नियम का प्रावधान था और विधानसभा में बुधवार को बहस के बाद अब राजस्थान में भू राजस्व अधिनियम की धारा नब्बे ए की अवधारा में अब धारा आठ में एक संशोधन के लिए बिल पास हो गया है। राजस्थान भू राजस्व संशोधन अधिनियम 1956 में इस बिल में नियम की कट ऑफ डेट को बढ़ाया गया है, जिससे शहरों में 17 जून 1999 के बाद अब कृषि भूमि पर मकान बनाकर रह रहे लोगों को राहत मिल सकेगी। नब्बे ए में 17 जून 1999 से पहले शहरी क्षेत्रों में कृषि भूमि का गैर कृषि उपयोग के लिए लैंड यूज चेंज किए जाने का प्रावधान है। इसके बाद बसी कॉलोनियों के नियमन को लेकर ये प्रावधान नहीं था, लेकिन अब 31 दिसंबर 2021 तक कृषि भूमि पर बने मकानों का नियमित और नियमन करने का प्रावधान कर दिया गया है। आपको बता दें कि कृषि भूमि चाहे वो किसी भी वर्ग की हो, उस पर विकसित हो चुकी कॉलोनियों को पट्टा दिया जाएगा और इसके लिए संशोधित बिल लाए हैं और ये बिल पट्टा देने के मकसद से लाया गया है। धारीवाल बोले कि हम शहरों में 10 लाख पट्टे देंगे और हम मास्टर प्लान का कहीं उल्लंघन नहीं करेंगे। सेक्टर प्लान के हिसाब से ही नियमन कर सकेंगे और जो मास्टर प्लान में परमिशिबल भी होगा उसी का नियमन होगा, चाहे वो चाहे 17 जून 1999 से पहले का हो या फिर बाद का। मास्टर प्लान से बाहर जाकर नियमन नहीं होगा। प्रशासन शहरों के संग अभियान में 10 लाख पट्टे मिलेंगे और हम सर्वे करवाकर लेआउट पास करवाएंगे और शहरों में पट्टे दिए जाएंगे। और राजस्थान कांग्रेस कमेटी डिजिटली नए सदस्यों को जोड़ने के लक्ष्य में पिछड़ गई है। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की तरफ से प्रदेश कांग्रेस कमेटी को मिल गए टारगेट के अनुसार 31 मार्च तक उसे 50 लाख नए सदस्य बनाने थे, लेकिन खुद पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा ने स्वीकार किया है कि प्रदेश कांग्रेस इस अभियान में पिछड़ गई है। उन्होंने कहा कि अभी तक हम डिजिटली केवल 2 लाख सदस्य ही बना पाए हैं। इसका ठीकरा उन्होंने डिजिटल ऐप और प्रदेश के मंत्री और विधायकों पर फोड़ दिया है। बता दें कि कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष गोविंद डोटासरा ने कहा था कि ऐप में कुछ तकनीकी खामियां हैं जिसके चलते सदस्य कम बन पाए हैं। तो वहीं मंत्री और विधायक विधानसभा में व्यस्त होने के चलते पूरी तरह से इस दिशा में ध्यान नहीं दे सके। उन्होंने ये भी दावा किया कि वो तय समय पर टारगेट पूरा कर लेंगे और इसके लिए वो सभी पुरजोर प्रयास करेंगे।